Everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, Microsoft Ads के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं किस टाइप से हम UET tag को सेटअप करते हैं अपनी Website के ऊपर। अब गाइस, ये UET tag का सीधा सा मतलब क्या है? UET tag के फुल फॉर्म की अगर बात करें तो इसका मतलब होता है यूनिवर्सल इवेंट टैग। अब Microsoft Ads के अंदर UET tag बिल्कुल उसी तरीके से होता है जिस तरीके से Google Ads के अंदर हमारा जो रीमार्केटिंग का टैग होता है वो होता है। तो अब गाइज, इस बात को दोबारा मेंशन करने की I don't think so ज़रूरत पड़ती है कि रीमार्केटिंग के कॉन्सेप्ट चाहे कोई भी प्लेटफॉर्म हो उसके लिए कितने ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो गाइज, हम स्टार्टिंग से ये मेक श्योर करते हैं कि हम Website के ऊपर जो भी हमारे विजिटर्स आ रहे हैं उनके बेसिस पर अगर हमें भविष्य में ज़रूरत पड़े तो हम एक रीमार्केटिंग ऑडियंस बना सकें, एक ऑडियंस बना सकें, उसको फिर हम दूसरे कैंपेन्स के थ्रू टारगेट कर सकें। बट इस चीज़ को करने के लिए जिस चीज़ की ज़रूरत होती है that is basically एक टैग होता है हमारा जो हर एक एड प्लेटफॉर्म हमें देता है और उसे हमें अपनी Website के ऊपर लगाना होता है। वो वाला टैग Microsoft Ads के अंदर जो है हमें UET इवेंट टैग के नाम से दिखता है। तो गाइस, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग इसी चीज़ को एक्सप्लोर करने वाले हैं कि ये जो UET tag है ये हमें Microsoft Ads के अंदर कहां पर दिखता है, किस तरीके से हम लोग इसको अपनी Website के ऊपर लगा सकते हैं। गाइस, जब कभी भी किसी भी कोड को, किसी भी टैग को, किसी भी स्क्रिप्ट को हमारी Website के ऊपर लगाने की बात आती है तो हमारे पास दो मेजर तरीके होते हैं। गाइस, एक तरीका तो ये होता है कि अगर हमारे पास Website का कोड है, मतलब अगर हम Website के बैकएंड में एक्सेस कर सकते हैं तो वहां पर जाकर जहां पर भी हमें कोड को पेस्ट करना है हम पेस्ट कर दें। और दूसरा जो तरीका होता है जिसके फेवर में मैं हमेशा रहता हूं और हमेशा आप लोगों को इनकरेज करता हूं कि आप इसी वे को जो है फॉलो करें, that is actually GTM का तरीका कि सबसे पहले आप अपनी Website को जीटीएम से कनेक्ट कर लें और उसके बाद जितने भी आपको टैग्स फायर करने, स्क्रिप्ट्स फायर करनी है, वो सारी ही चीज़ें आप फायर करें with the help of GTM. तो गाइस, यहाँ पर हम लोग देखने वाले हैं कि UET tag को यानी यूनिवर्सल इवेंट टैग को हम किस टाइप से हमारी Website के ऊपर लगा सकते हैं जो Microsoft Ads के अंदर हमें मिलता है। तो गाइस, इसके लिए हम लोग सीधे आ जाएंगे हमारे Microsoft Ads के प्लेटफॉर्म के ऊपर यहाँ पर। और गाइस, ये वाली हमारे पास एक डमी Website है, आप देख सकते हो, this is a demo website. और इसके ऊपर हम लोग जो हमारा Microsoft Ads का UET tag है उसको लगाना है for the purpose of remarketing. And guys, केवल रीमार्केटिंग के ही पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, मतलब ऐसा ही नहीं है कि केवल UET tag आपको रीमार्केटिंग की ऑडियंस बनाने की हेल्प करता है कि जिन लोगों ने हमारे इस पर्टिकुलर पेज के ऊपर विजिट किया है, जिन लोगों ने हमारी Website के ऊपर विजिट किया है, उनको हम ऑडियंस बना दें, फिर उनको हम दूसरा कैंपेन दिखा दें। It's not only that, UET tag हमारी इस चीज़ में भी हेल्प करता है कि हम कन्वर्जन्स को सेटअप कर दें। जैसे अगर हम ये चाहते हैं कि हमारी Website के किसी एक पेज के ऊपर, let's say thank you page के ऊपर अगर कोई लैंड करता है, then we will call it as a conversion. या हमारी Website का जब थैंक यू पेज लोड होता है तो हम बोलेंगे कि ये हमारे लिए एक कन्वर्जन है। तो अगर इसको कन्वर्जन को हमें जो है हमारे Microsoft Ads के अंदर बनाना है तो उसके लिए भी जो ज़रूरी चीज़ है वो ये है कि हमारा UET tag पहले से हमारी Website के ऊपर लगा होना चाहिए। तो कहने का मतलब ये कि अगर आप Microsoft Ads के ऊपर एड्स रन करने की सोच रहे हैं तो आप ये मान के चलें कि आपको UET tag तो आपको अपनी Website के ऊपर लगाना ही लगाना है, ये आपका प्राइमरी स्टेप्स जो है वो होना चाहिए। तो कैसे सेटअप करेंगे टेक्निकलिटी जल्दी से हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर। तो हमारे सामने यहाँ पर Microsoft Ads का प्लेटफॉर्म है और ये हमारे पास डमी Website है और जीटीएम को हम लोग यूज़ करेंगे। तो जीटीएम ऑलरेडी पहले से ही इस पर्टिकुलर Website के साथ कनेक्टेड है, फाइन। तो माइक्रोसॉफ्ट एडवर्टाइजमेंट प्लेटफॉर्म के अंदर या Microsoft Ads प्लेटफॉर्म के अंदर आपको जाना है टूल्स में, और यहाँ पर आप देखो कन्वर्जन ट्रैकिंग का आपको ऑप्शन दिख रहा है। कन्वर्जन ट्रैकिंग में आपको UET tag के ऊपर सीधे जाना है, ठीक है। और इसके बाद आपको यहाँ पर क्रिएट UET tag लिखा हुआ दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। मैं टैग का नाम रख देता हूँ, जैसे इस टैग का नाम है, जो भी Website है उसके नाम पे आप रख सकते हो या आपके अकॉर्डिंग है। तो मैं यहाँ पर एक बार के लिए इसका नाम डेमो टैग रख देता हूँ। अगर आपको इस टैग का कुछ डिस्क्रिप्शन देखना है तो वो भी आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हो, tag is on Umar Tazkeer dot in website, इस टाइप से मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ, ठीक है। तो जो भी मेरा पर्पस होगा इस टैग का वो मैं यहाँ पर मेंशन कर दूंगा, जो भी डिस्क्रिप्शन है, जो जिस भी तरीके से हम टैग को पहचानते हैं that we can mention over here. इसको मेंशन करने के बाद गाइज मैं इसको कर देता हूँ यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट को, और नेक्स्ट स्टेप पे हमारे पास यहाँ पर अलग-अलग ऑप्शंस होते हैं कि किस टाइप से हमें जो कोड को अपनी Website के ऊपर जो है वो इंटीग्रेट करना है। तो इंस्टॉल द टैग योरसेल्फ पे अगर हम लोग जाएंगे और मैं नेक्स्ट करूंगा तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमें जो है हमारा कोड दिखता है, ठीक है। तो ये पूरा एक कोड होता है जिसको हमें हमारी Website के ऊपर लगाना होता है। तो ये मैनुअल वाला तरीका है, मतलब अगर आप Website के कोड को एक्सेस कर सकते हैं तो फिर हेड सेक्शन में जाकर आप लगा लेंगे इस कोड को। बट गाइस जिस तरीके से मैंने आपको बताया कि मैं ये तरीका आपको नहीं बताऊंगा या नहीं रिकमेंड करूंगा। Send the tag to developer, तो यहाँ पर अगर आप इसके ऊपर जाएंगे तो डेवलपर को आप अपने टैग को मेल कर सकते हैं, उसके साथ उसके इंस्ट्रक्शंस भी चले जाएंगे, ठीक है। And add the tag through a website editing platform, तो अगर कोई वर्डप्रेस है Website है या बिग कॉमर्स की Website है, विक्स पे बनी Website है, किसी भी सीएमएस पे बनी Website है, तो फिर वहां पर उस सीएमएस के साथ इंटीग्रेट करके आप इस टैग को सेटअप कर सकते हैं। सो गाइज उसके बाद यहाँ पर ये आपको ऑप्शन देता है कि आप थ्रू जीटीएम जो है वो अपने टैग को कनेक्ट कर सकते हैं। बट गाइज जीटीएम के थ्रू भी हमारा जो टैग है उसको अपनी Website के साथ कनेक्ट करना या Website के ऊपर लगाने के लिए मुझे जो चाहिए वो एक्चुअली केवल ये चीज़ चाहिए जो हमारी यहाँ पर आप देख सकते हो, ये जो यूनिक आईडी है मुझे यही चाहिए होता है, राइट। सो गाइज यहाँ से मैं अपने इस जीटीएम के ऊपर आ जाता हूँ, ठीक है। और जीटीएम के थ्रू मुझे इस Website के ऊपर जो हमारा UET tag है उसको फायर करना है, राइट। तो गाइज यहाँ पर जीटीएम में मैं टैग्स के ऊपर आऊँगा। टैग्स पे आने के बाद गाइज मुझे जाना है न्यू टैग के ऊपर, ठीक है। न्यू टैग के ऊपर मैं क्लिक करूंगा और यहाँ पर मैं मेंशन कर देता हूँ UET tag, right. This is what we are going to mention over here. And उसके बाद मुझे जाना है टैग कॉन्फ़िगरेशन में, और टैग कॉन्फ़िगरेशन में मैं यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट जो है ना वो सेलेक्ट कर लूंगा, Microsoft advertising universal event tracking, जो कि टेम्पलेट हमें मिल जाएगी। और जो मेरी UET tag आईडी थी जो मैंने पहले अभी आपको यहाँ पर दिखाई थी उसको मैं कॉपी करके यहाँ पर ले आऊंगा सिंपली और मैं उसको पेस्ट कर दूंगा। बाकी मुझे कुछ भी चेंज नहीं करना है।
सीधे आप देखो यहाँ पर पेज व्यू सेलेक्टेड है या नहीं, तो आप देख सकते हो यहाँ पर पेज व्यू इज सेलेक्टेड. उसके बाद मैं ट्रिगर पे जाऊंगा, ऑल पेजेस सेलेक्ट करूंगा, सेव कर दूंगा और फिर मैं इस कंटेनर को लाइव कर दूंगा सबमिट करके, ठीक है। तो मैं यहाँ पर मेंशन कर सकता हूँ, जैसे मैंने जो UET tag लगाया हुआ है तो UET tag यहाँ पर मैं मेंशन कर दूंगा। और क्लियरिटी के लिए अगर मैं यहाँ पर डेट वगैरह मेंशन करना चाहूँगा आई कैन गो अहेड, और वो चीज़ें भी मेंशन मैं कर सकता हूँ। तो ये टोटली हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम यहाँ पर जो वर्जन का नेम है वो किस बेसिस पर रखना चाहते हैं। अगर आप डेट वगैरह के बेसिस पर रखना चाहते हो देन इट्स गुड. तो मैंने यहाँ पर ये डेट भी जो है वो मेंशन कर दी। उसके बाद सिंपली हमें पब्लिश के ऊपर क्लिक करना है और हमारा जो कंटेनर है उसे हमें लाइव कर देना है। Now the container is live. फिर गाइस हमें ये भी चेक करना है कि हमारी Website के ऊपर ये जो टैग है प्रॉपरली लगा हुआ है या नहीं। तो गाइस हमें जाना है सीधे प्रीव्यू के ऊपर। मैं प्रीव्यू के ऊपर क्लिक करूंगा ताकि हमारा जो ब्राउजर है वो special preview and debug mode में आ जाए और मेरा यूआरएल यहाँ पर मेंशन है। मैं सिंपली कनेक्ट कर दूंगा ताकि जो हमारा गूगल टैग असिस्टेंट है वो कनेक्ट हो जाए। And now it is connecting, ठीक है। अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा, कनेक्ट हो जाएगा। नाउ यू कैन सी यहाँ पर भी देखो टैग असिस्टेंट कनेक्ट हो गया और यहाँ पर भी आप देखो टैग असिस्टेंट कनेक्टेड का ऑप्शन आ रहा है। नाउ यू कैन सी जो हमारा UET tag है वो फायर हो रहा है, टैग्स फायर्ड। तो अगर मैं किसी और भी पेज के ऊपर जाता हूँ, लेट्स से मैं एसेसरीज वाले पेज के ऊपर जाता हूँ, now you can also see जो मेरे दो टैग्स हैं वो फायर हो रहे हैं, UET tag भी फायर हो रहा है और बेस पिक्सल जो है Facebook वाला वो भी फायर हो रहा है। तो हमें UET चेक करना था तो UET आप देख सकते हो फायर हो रहा है। इसके अलावा गाइस दूसरा तरीका भी है कि अगर हम हमारी Website के ऊपर जाते हैं और हमारी Website के ऊपर कोई भी माइक्रोसॉफ्ट का जो टैग है वो लगा होगा, तो अगर हमारे ब्राउजर में UET tag हेल्पर है तो उसकी हेल्प से हम लोग देख सकते हैं कि हमारी Website के ऊपर माइक्रोसॉफ्ट का कोई टैग लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ है, या किसी की भी Website के ऊपर हम लोग चेक कर सकते हैं। तो मैं सिंपली अपनी Website के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने ये एक्सटेंशन ऑलरेडी जो है इंस्टॉल कर रखा है। हमें सिंपली इसे ऑन करना है और उसके बाद मुझे इसको रिफ्रेश करना है। तो अगर यहाँ पर कोई माइक्रोसॉफ्ट का टैग लगा होगा तो this tag assistant will be able to predict that, right. तो अभी थोड़ा सा ये टाइम ले रहा है प्रेडिक्ट करने में, कभी-कभी ये थोड़ा सा टाइम लेता है, बट उसके बाद ये प्रेडिक्ट कर लेगा कि यहाँ पर आपकी Website पे माइक्रोसॉफ्ट का जो टैग है वो लगा है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो तो तीन बार इनिशियली हमें रिफ्रेश करना पड़ता है और आप देख सकते हो ये वाला जो टैग है वो हमारा इस पर्टिकुलर Website के ऊपर लगा हुआ है या इस पेज के ऊपर लगा हुआ है। हम दूसरे पेजेस के ऊपर भी जाएं तो भी वो ये चीज़ रिकॉर्ड करेगा, ये चीज़ आपको शो करेगा। इसी तरह आप दूसरी वेबसाइट्स के ऊपर भी जाओगे तब भी आप इस चीज़ को देख सकते हो। जैसे अगर मैं Microsoft Ads के ऊपर ही जाऊँ, जैसे यहाँ पर, ठीक है, तो अगर इस Website के ऊपर UET tag लगा होगा तो वो फिर हमें यहाँ पर दिखाई देगा कि इस Website के ऊपर जो UET tag है वो लगा हुआ है, ठीक है। तो मैं एक बार के लिए इसको रिफ्रेश करता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हो तो यहाँ पर ये वाला जो टैग आईडी है वो लगी हुई है इस माइक्रोसॉफ्ट वाली Website के ऊपर, राइट। तो गाइस ये वाला जो टैग हेल्पर है, टैग असिस्टेंट हेल्पर है, आप इसको ऐसे समझ सकते हो। तो ये बेसिकली हमारी हेल्प करता है ये आइडेंटिफाई करने में कि किस Website के ऊपर टैग लगे हुए हैं या नहीं लगे हुए। तो हमें अगर ये चेक करना है कि हमारा जो टैग जो हम लोगों ने लगाया था वो प्रॉपरली फायर हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो आप इसकी हेल्प से चेक कर सकते हैं। Now coming back over here, जब आपका टैग यहाँ पर लग जाएगा तो फिर आपको कुछ इस टाइप से यहाँ पर चीज़ें दिखाई देंगी। अभी आपको यहाँ पर अनवेरीफाइड दिख रहा है और इसके पीछे रीज़न है, थोड़े ही टाइम में वेरीफाई हो जाता है, बट अभी आपको इनिशियली अनवेरीफाइड दिख रहा है। ओनर यहाँ पर आप देख सकते हो कौन सा अकाउंट है, ठीक है। अभी हम लोगों ने कोई जो है गोल्स वगैरह नहीं बनाए हैं, कुछ यहाँ पर जो हम लोगों ने ऑडियंसेस वगैरह भी नहीं क्रिएट करी है, बट हमारा जो प्राइमरी कंसर्न होता है यही होता है कि हमारी जो UET tag है वो प्रॉपर तरीके से हमारी Website के ऊपर लग जाए, जो कि आप देख सकते हो ये हमारी Website के ऊपर प्रॉपरली लग चुका है, ठीक है। तो गाइज इस टाइप से हमारा जो यूनिवर्सल इवेंट का टैग होता है, ट्रैकिंग का टैग होता है, वो हमारी Website के ऊपर लगा सकते हैं। और अगर आप इस टैग को देखना चाहते हो यू कैन गो अहेड और आप इस पे व्यू टैग के ऊपर क्लिक करोगे तो आप इस टैग को देख सकते हो। तो गाइज आई बिलीव जो तरीका है वो आपने समझ लिया होगा किस टाइप से UET tag को हमें हमारी Website के ऊपर लगाना है। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, आशा करता हूँ वीडियो आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.